Hello students, class six, chapter seven. बच्चों, इसके फोर क्वेश्चन हम कर चुके हैं। अब है हमारा fifth question. God lives in the heart of the panch, the aunt said, what did she mean? कि भगवान जो है पंच के हृदय में निवास करते हैं, चाची ने जो ऐसा कहा था, क्यों कहा था, क्या अर्थ इसका? तो इसका आंसर है बच्चों कि the aunt meant that a person in the seat of a जज becomes fair and just like God. He can not do any injustice, he is God's representative. तो इसको जो अर्थ चाची कहती है कि वह व्यक्ति जो न्यायाधीश की सीट पर बैठता है वह भगवान की तरह निष्पक्ष हो जाता है और वह जो है अन्याय नहीं करता है और वह भगवान का प्रतिनिधि होता है। सिक्स क्वेश्चन है, what was Algu's verdict as head panch, how did Jumman take it? कि अलगू ने जो है हेड पंच बनकर क्या फैसला किया था और जुम्मन ने उसको किस प्रकार लिया। तो Algu asked Jumman either to pay monthly allowance to his aunt और transfer the property in her name. Algu ने कहा कि जुम्मन को या तो अपनी चाची को मासिक भत्ता देना पड़ेगा या फिर उसकी जो प्रॉपर्टी उसको वापस करनी पड़ेगी, यानी उसको प्रॉपर्टी को उसके नाम वापस करना है पड़ेगा। और Jumman was stunned, stunned means भौचक्का, यानी एकदम से स्तब्ध रह गया इस बात को सुनकर। तो ही बिकेम अलगूज एनिमी और वह अलगू का शत्रु बन गया। He decided to take revenge और उसने बदला लेने का निश्चय कर लिया था। अब है हमारा seventh question, Algu found himself in a tight spot, what was his problem? Algu जो है एक कठिन परिस्थिति में फंस गया था, उसकी क्या समस्या थी? तो Algu sold his bullock to Samjhu Sahu. Algu ने अपने बैल जो है समझू साहू को बेचा था, एक कार्टमैन जो कि एक गाड़ीवान था। Sahu promise to pay the price within a month. Sahu ने उसको एक महीने के अंदर जो है उस बैल का पैसा देने के लिए कहा था। बट ड्यूरिंग दिस पीरियड, लेकिन उस समय के अंतराल में, यानी ड्यूरिंग उसी समय के दौरान जो बुलक है, बुलक डाइड, बुलक क्या हो गया, मर गया था। साहू बिकेम डिसऑनेस्ट, अब साहू क्या हो गया, बेईमान हो गया। He refuse to pay the money और उसने पैसा देने से मना कर दिया था। Eighth question, why was Algu upset over Jumman's nomination as head panch? जब जुम्मन का नाम नॉमिनेट किया गया हेड पंच के लिए तो अलगू जो है अपसेट क्यों हो गया था? तो Algu was upset because Jumman was already annoyed with him. Jumman Algu जो है इसलिए अपसेट हो गया था क्योंकि जुम्मन पहले से ही उससे क्या था, नाराज था। So he thought Jumman would take revenge, इसलिए उसने सोचा कि जुम्मन जो है अब अपना बदला ले लेगा।
Ninth question what was Jumman's verdict as head panch how did Algu take it अब जुम्मन ने क्या फैस, जो फैसला किया था हेड पंच बन के तो और उसका अलगू ने किस प्रकार उसको लिया? तो इसका आंसर है बच्चों Jumman realised his responsibility as a head panch. Jumman को अब रियलाइज़ हो गया था, जो भी हेड पंच की जो जिम्मेदारियाँ होती हैं, वह उससे अवगत हो गया था। He declared that Samjhu must pay Algu the price of the bullock. उसने कहा कि समझू को जो है अल मल, उस बैल के पैसे देने पड़ेंगे अलगू को। अलगू शाउटेड विद जॉय। ये ऐसा सुनकर अलगू जो है खुशी से चिल्ला पड़ा। God lives in the voice of the panch. उसने ज़ोर ज़ोर से चिल्लाया कि जो पंच की आवाज़ में भगवान निवास करते हैं। बच्चों ये टेंथ क्वेश्चन है, देखो इसमें which of the following choice of the story best. इसमें तीन स्टेटमेंट्स दी गई है, इसमें से बताया गया है कि इस स्टोरी के लिए बेस्ट कौन सी स्टेटमेंट रहेगी। फर्स्ट है I also sorry I also know that you will not kill your conscience for that sake of friendship, कि मैं भी जानती हूँ कि तुम अपनी मित्रता के लिए जो है अपनी आत्मा को नहीं मारोगे। सेकंड है let no one deviate from the path of justice and truth for friendship और एनिमिटी, यानी मित्रता और शत्रुता के लिए कोई भी अपने सत्य के मार्ग से नहीं भटकेगा। और the voice of the panch is the voice of God, कि पंच की आवाज़ में भगवान की आवाज़ का वास होता है। तो इसका बच्चों मेरे इन माई ओपिनियन कि third statement sums up the story best. जो थर्ड स्टेटमेंट है वो स्टोरी की बेस्ट है, क्योंकि because both Jumman and Algu took fair decisions, दोनों ने ही निष्पक्ष फैसला लिया था। ठीक है बच्चों, इतना वर्क आपको अपनी कॉपी में करना है। ओके, थैंक यू बेटा।